हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ बिना ब्रेड वाले क्रिस्पी और टेस्टी वॉफल सैंडविच की recipe. एक बार बना के देखिएगा, बच्चे हों या बड़े, हर किसी को ये बहुत पसंद आएगा और यह देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बोल में आधा कप सूजी ले लेंगे। इसमें एक चौथाई कप दही डाल देंगे, मतलब आपने जितना सूजी लिया है उसका आधा दही लेना है। कोशिश करिएगा दही थोड़ा गाढ़ा लीजिएगा। इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करिएगा, हल्का गाढ़ा ही रखिएगा। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। सो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब आलू का मसाला बना लेते हैं। पैन में दो टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब इसमें एक टेबलस्पून चना दाल ऐड करेंगे। चना दाल ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है। चना दाल को लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए पका लेंगे। इसके बाद इसमें एक चौथाई चम्मच राई, दो हरी मिर्च और दस से बारह कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। इन सभी को एक बार कुछ सेकंड के लिए चला लेंगे। इसके बाद इसमें एक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए नारियल भी डाल सकते हैं। सूखा नारियल, फ्रेश नारियल आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका है, अब इसे और ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच सांभर मसाला ऐड करेंगे। अब इन्हें फटाफट से प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दो उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को मैंने मैश कर लिया, आप चाहे तो इन्हें घिस भी सकते हैं। अब इन्हें फटाफट से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा जो चना दाल है उसे स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा नहीं पकाइएगा, उसे ब्राउन नहीं करिएगा। आलूओं को ऐड करने के साथ ही में इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देना है। अब इन्हें फटाफट से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं जो आलू का मिक्सचर काफ़ी ड्राई, तो इसके ऊपर हम एक दो चम्मच पानी छिड़क देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए मिक्स करते जाइए जब तक कि ये जो आलू का मिक्सचर वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, मतलब ये जो आलू है इसका बिल्कुल अच्छे से डो बन जाए, ऐसा हमें मिक्सचर चाहिए। आप देख सकते हैं हमारा आलू का मसाला ड्राई नहीं है। आपने नोटिस किया होगा जब हम रेस्टोरेंट में डोसा खाते हैं तो उसका आलू का मसाला ड्राई नहीं होता है। सो हमारा आलू का मसाला अच्छे से पक गया है। लास्ट में इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे और गैस को कर देंगे बंद और इसे कर लेंगे मिक्स। और इसी के साथ आलू का मसाला बिल्कुल रेडी है। इसे आप किसी प्लेट पर निकाल दें ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। चलिए अब बैटर चेक कर लेते हैं। बैटर रखे रखे थोड़ा गाढ़ा हो गया है। इसे हम हल्का पतला कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग एक से दो चम्मच, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतने मिक्सचर के साथ लगभग चार से पाँच छोटे साइज़ के वॉफल आराम से बन जाते हैं। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारे वॉफल बिल्कुल फ्लफ़ी बने, इसके लिए इसमें हम आधा चम्मच इनो ऐड करेंगे। इनो को एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं जो बैटर है वो हल्का फ्लफ़ी हो गया है। इसे हम बहुत ज़्यादा देर बाहर नहीं रखेंगे। अब इसे हम फटाफट से वॉफल बना लेंगे।
मेरे पास यहाँ पे मिनी वॉफल मेकर है। वॉफल बनाने से पहले इसे हम हल्का गर्म कर लेंगे। जब यह गर्म हो जाएगा तो इसकी दोनों साइड पर हम ऑयल लगा देंगे और इसके ऊपर हम तीन से चार चम्मच ये सूजी का बैटर रख देंगे और इसके बाद इसे हम ढककर पकने देंगे। आपको जितना क्रिस्पी करना उतनी देर तक पकाइएगा। सो मैंने इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकाया है। ये देखिए हल्का क्रिस्पी हो गया है। अब इसे हम मशीन से निकाल लेंगे। इनो की वजह से ये देखिए जो हमारे वॉफल है थोड़ा फ्लफ़ी बने हैं। और मशीन से निकालने के बाद इसे एक जाली वाले बर्तन में रख दीजिएगा ताकि ये हल्का क्रिस्पी रहे, स्टीम जो है दोनों साइड से निकल जाए। ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट वॉफल बनाने से पहले फिर से इस मशीन को हल्का ग्रीस कर लेंगे ऑयल से। ध्यान रखिएगा दोनों साइड पर ऑयल लगाइएगा। नेक्स्ट वॉफल के लिए मैंने थोड़ा मिक्सचर अलग लिया और इसमें खूब सारी सब्जियां ऐड कर दी हैं। इस तरीके से आप बच्चों को या और हेल्दी वॉफल खिला सकते हैं। इस बैटर को भी हम वॉफल मेकर के ऊपर रख देंगे और अच्छे से फैला देंगे। अब इसे हम ढककर अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। हल्का सा क्रिस्पी रखेंगे ना तो हर किसी को खाने में बहुत अच्छा लगेगा। ये लीजिए हमारा दूसरा खूब सारी सब्जियों वाला वॉफल बिल्कुल रेडी है। इसे हम वॉफल मशीन से निकाल लेंगे। सो आप जैसे चाहें वैसे वॉफल बना सकते हैं, प्लेन या फिर सब्जियों के साथ। नेक्स्ट वॉफल सैंडविच बना लेंगे। सो जो हमने आलू का मिक्सचर बनाया था उसे इसके ऊपर रख देंगे। मैंने डोसे वाला आलू का मसाला इसलिए बनाया क्योंकि ये हल्का सॉफ्ट होता है और ये वॉफल के ऊपर आसानी से स्टिक हो जाएगा। और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी लाल चटनी लगा रही हूँ। आप चाहें तो रखें या फिर अलग से सर्व कर दें। अब दूसरे वॉफल से इसे हम कवर कर देंगे और ये लीजिए इसी के साथ हमारा क्रिस्पी टेस्टी सैंडविच बिल्कुल रेडी है, बिना ब्रेड वाला। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर शाम के स्नैक्स बना सकते हैं। एक बार बनाकर देखिए, बहुत टेस्टी बनता है। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।